हेलो एवरीवन, आज हम इस वीडियो में कंपैरिजन करेंगे Oppo K10 5G में और Vivo Y seventy five five G में। देखते हैं कि बेस्ट कौन सा है। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं डिस्प्ले से। ओप्पो में ही सिक्स पॉइंट सिक्स इंच, वीवो में ही six point fifty eight inch, दोनों का है resolution full H D plus. दोनों में आपको I P S L C display मिलती है। ओप्पो में आपको नाइनटीन हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट मिलता है, वीवो में ही सिक्सटी हर्ट्ज़ का और डिस्प्ले क्वालिटी में ओप्पो बेस्ट है। और प्रोसेसर की बात की जाए तो ओप्पो का मिलता है आपको मीडियाटेक का डायमेंसिटी आठ सौ दस का, सी पी यू है two point four gigahertz octa core, six nanometers का फिनफेट और वीवो का है प्रोसेसर मीडियाटेक का डायमेंसिटी सेवन हंड्रेड का, सी पी यू है two point two gigahertz octa core, seven nanometers का फिनफेट और प्रोसेसर क्वालिटी में ओप्पो बेस्ट है। बात करते हैं बैक कैमरा की तो ओप्पो का है डुअल मेन कैमरा 48 का, थ्री टू का, वीवो का ट्रिपल मेन कैमरा 50 का। फ्रंट कैमरे की बात की जाए तो ओप्पो का है एट का, वीवो का है सोलह का और कैमरा की क्वालिटी में वीवो बेस्ट है। बैटरी लाइफ दोनों में है पाँच हज़ार एम एच की, दोनों की बैटरी नॉनेबल है, आप दोनों की बैटरी को निकाल नहीं सकते। चार्जर की बात की जाए ओप्पो में ही थर्टी थ्री वाट, वीवो में एटीन वाट, दोनों में टाइप्स का सपोर्ट है। फिंगरप्रिंट सेंसर और फेस लॉक भी दोनों ही स्मार्टफोन में मिल जाता है। दोनों में आपको ट्रिपल सिम नहीं मिलती। दोनों की है वारंटी एक साल की, कनेक्टिविटी है फाइव जी की। ओप्पो में रैम है आठ जी बी की, वीवो में भी आठ जी बी की है, मेमोरी सेम एक सौ अट्ठाईस जी बी की। दोनों में फ्रंट में ग्लास, बैक में प्लास्टिक, दोनों में एंड्रॉयड ट्वेल्व। प्राइस की बात की जाए ओप्पो का है सत्रह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये, वीवो का है इक्कीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये। आपको दोनों में से कौन सा फ़ोन पसंद आया कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। अगर आपको दोनों में से कोई स्मार्टफोन लेना है, अगर आपका बजट है कम तो आप ओप्पो का स्मार्टफोन ले सकते हो, नहीं तो आप दोनों में से कोई भी स्मार्टफोन मत लेना, क्योंकि मार्केट में दोनों से इस प्राइस में बेस्ट स्मार्टफोन आपको मिल जाएंगे। जैसे कि पोको एक्स फोर प्रो है, बाकी आप कमेंट कर देना, मैं आपको बता दूंगी।